अध्याए एक, कुरुचेत्र के युद्ध स्थल में सैन्य निरिक्षन धितराश ने कहा, हे संजय, धर्मभूमी कुरुचेत्र में युद्ध की इच्छा से इकत्र हुए मेरे तथा पांडु के पुत्रों ने क्या किया? संजय ने कहा, हे राजन, पांडु पुत्रों द्वारा सेना की दियूरचना देखकर, राजा दुर्योधन अपने गुरु के पार कया, और उसने ये शब्द कहे ये आचारे, पांडु पुत्रों की विशाल सेना को देखें, जिसे आपके बुद्धिमान शिश्य दुरुपत के पुत्र ने इतने कौशल से व्यवस्तित किया है इस सेना में भीम तथा अरजन के समान युद्ध करने वाले अनेक वीर धनुधर हैं यथा महारती युद्धान, विराठ तथा दुपत। इनके साथ ही धृष्ट केतु, चेकितान, काशिराज, पुरुजित, कुंतिभोर तथा शैब्ग जैसे महान शक्तिशाली योद्धा भी हैं पराक्रम युद्धामन्यू, अत्यम्त शक्तिशाली उत्तमउजा, सुभद्ध्रा का पुत्र तथा द्रौपदी के पुत्र ये सभी महारती हैं किन्तु हे ब्रामन्श्रेष्ट, आपकी सूचना के लिए मैं अपनी सेना के उन नायकों के विशे में बताना चाहूंगा जो मेरी सेना को संचालित करने में विशेश रूप से निपुण हैं मेरी सेना में स्वयम आप, भीश्म, कर्ण, खिपाचार, अश्वतामा, विकर्ण तथा सोमदत का पुत्र भुरिश्रवादी हैं यो युद्ध में सदैव विजई रहे हैं ऐसे अनेक वीर भी हैं जो मेरे लिए अपना जीवन त्या करने के लिए उद्ध हैं वे विविद्ध प्रकार के हतियारों से सुसज्जित हैं और युद्ध विद्ध्या में निपुण हैं हमारी शक्ती अपरी मेय हैं और हम सब पितामें द्वारा भली भाती संदक्षित हैं जबकि पानों की शक्ती भीम द्वारा भली भाती संदक्षित होकर भी सीमिस है। अतेई सहन्य वियू में अपने अपने मौचों पर खड़े रहकर आप सभी भीश्व पितामे को पूरी-पूरी सहयता दें। तब कुरुवंश के वयोवद्ध परंप्रतापि एवं व्रिद्ध पितामें ने सिंग गर्जन किसी धनी करने वाले अपने शंक को कुछ स्वर में बजाया जिसके दुर्योधन को हर्ष हुआ। सत्पष्चात शंक नगाडे बिगुल तुरही तता सिंग सहसा एक साथ बजुठे। वह समवेश्व रत्यंत कोला हलकून था। दूसरी ओर से शुएत खोणों द्वारा खीज़ जाने वाले विशाल दर्थ परातीन कृष्ण तथा अर्जुन ने अपने अपने दिव्य शंक बजाया। भगवान कृष्ण ने अपना पांच जन्य शंक बजाया। अर्जुन ने देवदत शंक तथा अतिभावजी एवं अतिमानवीय कार्य करने वाले भीम ने पौण्ड नामक भैंकर शंक बजाया। ये राजन कुंति पुत्र राजा युधिष्ट ने अपना अनंत विजय नामक शंक बजाया। तथा नकूल और सहदेव ने सुघोष एवं मनी पुषपक शंक बजाया। महान धनुर्धर काशी राज, परम योध्धा शिखंडी, दृष्ट द्युम, विदाग, अजे सात्यकी, भुपद, भौपदी के पुत्र तथा सुबद्रा के महा बाहु पुत्र आदी सबों ने अपने अपने शंक बजाया। इन विभिन्य शंकों की धनी कोला हलपून बन गए, जो आकाश तथा प्रत्वी को शबदाय मान करती हुई, तितराश्ट के पुत्रों के हड़य को विदीर्ण करने लगी। उस समय हनुमान से अंकित ध्वजा लगी रथ पर आतीन पांडु पुत्र अर्जुन अपना धनुष उठा कर तीर चलाने के लिए उद्दित हुआ। ये राजन तितराश्ट के पुत्रों को विव में खड़ा देखकर अर्जुन ने श्री कृष्ण से ये वचन कहे। इस महान परिक्षा में जिन से मुझे संघर्ष करना है उन्हें देख सकूँ। मुझे उन लोगों को देखने दीजिये जो यहां पर धतराश्ट के दुर्भुद्धी पुत्र दुर्योधन को प्रसंद करने की इच्छा से लड़ने के लिए आय हुए है। संजय ने कहा हे भरतवशी अर्जुन द्वारा इस प्रकार संबोधित किये जाने पर भगवान कृष्ण ने दोनों दलों के बीच में उस उत्तम रत को लाकर खड़ा कर दिया। भीश, द्रोन तथा विश्व भर के अन्यत समस्त राजाओं के सामने भगवान ने कहा कि हे पार्ट यहां पर एकत्र सारे कुरुओं को देखो। अर्जुन ने वहां पर दोनों पक्षों की सेनाओं के मध्ये में अपने चाचाताओं, पितामहों, गुरुओं, मामाओं, भाईयों, पुत्रों, पौस्त्रों, मित्रों, ससुरों और शुबचिंतकों को भी देखा। जब कुंति पुत्र अर्जुन ने मित्रों तता संबंधियों की इन विभिन शेडियों को देखा, तो वह करुणा से अभी भूत हो गया और इस प्रकार बोला। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, इस प्रकार युद्ध की छारखने वाले अपने मित्रों तता संबंधियों को अपने समक्ष उपस्ते तेक कर, मेरे शरीर के अंग कांप रहे हैं, और मेरा मुक सूखा जा रहा है, मेरा सारा शरीर कांप रहा है, मेरे रोंते खड़े हो रह हैं, मेरा गांडी धंश मेरे हाथ से सरक रहा है, और मेरी तवचा जल रही है, मैं यहाँ और दिखड़ा रहने में असमर्त हूँ, मैं अपने को भूल रहा हूँ, और मेरा सिर चकर आ रहा है, हे कृष्ण, मुझे तो केवल अमंगल के कारण दिख रहे हैं, हे कृष्ण, इ इस युद्ध में अपने ही स्वजनों का वद करने से, न तो मुझे कोई अच्छाई दिखती है, और ना मैं उससे किसी प्रकार की विजय, राज्य या सुख की इच्छा रखता हूँ, हे गोविंद, हमें राज्य, सुख, अथ्वा इस जीवन से क्या लाब, क्योंकि जिन सारे लोगों के लिए हम उन्हें चाहते हैं, वे ही इस युद्ध भूमी में खड़े हैं, हे मदुसुदन, जब गुरुजन, पित्रगण, पुत्रगण, पितामह, मामा, ससुर, पौत्रगण, साले, तथा अन्य सारे संबंधी, अपना-पना धन एवं प्रान देने के यार नहीं, भले ही बदले में मुझे तीनों लोग क्यों न मिलते हों, इस प्रत्वी की तो बात ही छोड़ दें, भला धित्राष्ट के पुत्रों को मार कर हमें कौन सी प्रसंदता मिलेगी, यदि हम ऐसे आतताईयों का वद करते हैं, तो हम पर पाप चड़ेगा, अत्य य चित नहीं होगा कि हम धित्राष्ट के पुत्रों तथा उनके मित्रों का वद करें, हे लक्ष्मी पती कृष्ण, इस से हमें क्या लाब होगा, और अपने ही कुटंबियों को मार कर हम किस प्रकार सुखी हो सकते हैं, हे जनार्दन, यद्यपी लोग से अभिभूत चित्य व कि नश्ट करने में अपरात देख सकते हैं, ऐसे पाप कर्मों में क्यों प्रवृत्त हों, कुल का नाश होने पर सनातन कुल परमपरा नश्ट हो जाती है, और इस तरह शेश कुल भी अधर्म में प्रवृत्त हो जाता है, हे कृष्ण, जब कुल में अधर्म प्रमुक हो जा तो कुल की इस्त्रियां दूशित हो जाती हैं और इस्त्रित्र के पतं से हे व्रिश्णी वंशी अवांचित संताने उत्पन होती हैं। और इस तरह अवांचित संतानों को जन्म देते हैं। उनके दुश कर्मों से समस्त प्रकार की सामुदाईक योजनाईं सथा परिवारिक कल्यान कारे विनश्ट हो जाते हैं। हे प्रजापालक क्रिश्ण मैंने गुरू परंपरा से सुना हैं कि जो लोग कुल धर्म का विनाश करते हैं वे सदैव नरक में वास करते हैं। हो हो कितने आश्चर्र की बात है कि हम सब जगन्य पाप कर्म करने के लिए उद्दित हो रहे हैं। राज्य सुक भोगने की इच्छा से प्रेरित होकर हम अपने ही संबंधियों को मारने पर तुले हैं। यदि शस्त धारी धृत राश्ट के पुत्र मुझ निहत्य थता रण भूमी में प्रतिरोध न करने वाले को मारें तो यह मेरे लिए श्रयस्कर होगा। संजय ने कहा युद्ध भूमी में इस प्रकार कहकर अर्जुन ने अपना धनुष्त था बान एक और रख दिया और शोक संतप्त चित्त से रत के आसन पर बैठ गया।